मूवी के शुरुआत में हमें एक हॉन्टेड ब्रिज के बारे में बताया जाता है और जो भी कहानी हम सुनेंगे वो सच में एक Real-Life Based story है, तो मूवी और भी देखने में आपको मज़ा आएगा। खैर तभी हमें पता चलता है कि छह स्टूडेंट कॉलेज के वो सभी के सभी एक हॉन्टेड ब्रिज को एक्सप्लोर करने के लिए आए थे। बात करें उस हॉन्टेड ब्रिज के बारे में तो ऐसा माना जाता है कि कई सालों पहले एक लड़की ने अपनी जान यहाँ पे ले लिया था और उसने यह सब बस अपने बॉयफ्रेंड की वजह से किया था, जिसके बाद आज तक ऐसा कहा जाता है कि वो इविल स्पिरिट अभी भी इसी ब्रिज में है। और ये चीज़ को एक्सप्लोर करने के लिए छह स्टूडेंट आए थे, लेकिन वो आत्मा को बुलाने का भी एक रिचुअल होता है जो कि काफ़ी खतरनाक था। उस रिचुअल में की गई एक गलती भी कितना भारी पड़ सकती थी उसके बारे में किसी को भी कुछ पता नहीं था, लेकिन फिर भी ये लोग में से कोई डरता नहीं और वो रिचुअल करने के लिए आ जाता है। यहाँ पे रिचुअल कुछ ऐसा था कि ब्रिज के एकदम बीचों बीच एक इंसान बैठेगा और वो इंसान की आंखों में लाल कपड़े को बांधा जाएगा, जिसके बाद वो इंसान कुछ मंत्र बोलेगा और फिर उसके बाद असली हॉन्टेड स्टोरी चालू होगा। यानी कि वो इंसान जिसकी आंखों में लाल पट्टी बांधा गया था उसे बस दो चीज़ ध्यान में रखना था। पहला नियम ये था कि कभी भी ऊपर जाते समय सीढ़ियों को गिनना मत। उस हॉन्टेड ब्रिज में टोटल तेरह सीढ़ी थे, लेकिन रात के समय जब वो रिचुअल परफॉर्म करते हैं तो वो सीढ़ी अपने आप चौदह हो जाता है। तो सबसे पहले यही नियम था कि कभी भी ऊपर चढ़ते समय सीढ़ियों को गिनना मत। और दूसरा नियम यह था कि जब भी तुम ऊपर चढ़ोगे तो वो आत्मा तुम्हें पीछे से बुलाएगी, तुम्हें पुकारेगी, लेकिन तुम्हें गलती से भी पीछे मुड़ना नहीं है। अगर तुमने गलती से भी ये दोनों में से कोई भी नियम तोड़ा तो वो आत्मा वापस आ जाएगी, जिसके बाद कोई भी बचेगा नहीं। तो ये सब था पूरा एक कर्स स्टोरी जो कि उसी हॉन्टेड ब्रिज के बारे में था। और ये कहानी कितना सच्ची और कितना झूठ है ये सभी पता करने के लिए छह लोग यहाँ पे आए थे जो कि अपने लाइव स्ट्रीम में ये सभी चीज़ रिकॉर्ड कर रहे थे। यहाँ पे उन्होंने अपने एक दोस्त को ब्रिज के बीचों बीच बैठा दिया था और उसकी आंखों में ठीक रिचुअल के मुताबिक लाल कपड़े को बांध दिया था। उन्होंने अपने दोस्त को अच्छे से समझाया था कि कोई भी नियम को गलती से भी तोड़ना मत, वरना हम सभी की जान खतरे में आ सकती है। लेकिन वो इंसान के दिमाग में कुछ और ही चल रहा था। यहाँ पे वो इंसान कुछ मंत्र बोलता है और फिर उसके बाद वो उसी सीढ़ियों की तरफ जाने लगता है। जाते समय वो अपना सबसे पहला नियम तोड़ देता है, यानी कि वो हर एक सीढ़ी को काउंट कर रहा था। और फिर उसके बाद जब वो टॉप में चला जाता है तो वो उसका दूसरा नियम भी तोड़ देता है। उसे किसी की पीछे से आवाज़ आती है तो वो तुरंत पीछे मुड़ के देखता है और फिर उसके बाद जिस बात का डरता वही हो जाता है। वहाँ पे हम उसी इविल एंटिटी को आता हुआ देखते हैं और वो आते सभी के सभी वहाँ से तुरंत अपनी जान बचा के भागने लगते हैं। इसी बीच हम देखते हैं कि जो उनका कैमरा था वो वहाँ पर ही छूट जाता है। वो लोग अपनी जान बचाने में तो कामयाब हो जाते हैं, लेकिन सभी के सभी अब कर्स हो चुके थे।
खैर तभी हम एक और चीज़ नोटिस करते हैं कि जो कैमरा उनका छोटा था उसमें हम साफ इविल स्पिरिट को देखते हैं और इसी के साथ ये सीन इधर ही कट हो जाता है। अब इसके बाद मूवी का सीन पूरे चार साल आगे जाता है, जहाँ पे हम एक रिपोर्टर को देखते हैं जो कि उसी छः स्टूडेंट के बारे में बातें करी थी। और अब जाके हमें पता चलता है कि जो चार साल पहले छः स्टूडेंट यहाँ पे आए थे, यानी कि दो हज़ार सोलह में, वो रहस्यमय तरीके से गायब हो चुके हैं। आज पूरे चार साल हो चुके थे, लेकिन उनके बारे में आज तक किसी को पता चला नहीं वो लोग कहाँ पे गए और अचानक से उनके साथ हुआ क्या था। ये सभी चीज़ को एक्सप्लोर करने के लिए हम देखते हैं कि एक न्यूज़ रिपोर्टर यहाँ पे आई थी और वो अपने चैनल में लाइव वो इंसिडेंट के बारे में बताती है जो कि दो हज़ार सोलह में हुआ था। यहाँ पे इस रिपोर्टर को एक टास्क मिला था जो कि था इसी हॉन्टेड ब्रिज को एक्सप्लोर करना। आखिर सच में यहाँ पे आत्मा है या फिर वो छह लोगों को किसी ने जानबूझ के मार दिया। ये सभी चीज़ का खुलासा करने के लिए ये रिपोर्टर यहाँ पर आई थी। वो यहाँ पर सबसे पहले वो सीढ़ियों को गिनती है जहाँ पर उसको पूरे तेरह सीढ़ी मिलते हैं फिलहाल अभी के समय। लेकिन इसी चीज़ को एक्सप्लोर करने के लिए वो रात में भी यहाँ पे आने वाली थी। बेसिकली वो एक डॉक्यूमेंटेशन बना रही थी ये सभी चीज़ का। वो अपनी पूरी टीम के साथ यहाँ पे आई थी और फिर उसके बाद वहाँ पे जो भी इन्वेस्टिगेशन उसे करना था, वो सीढ़ी गिनना, उसके आसपास के माहौल को चेक करना, वो सभी चीज़ें अच्छे से देखने के बाद वो लोग वहाँ से चले जाते हैं। खैर इसके बाद हम देखते हैं कि अब मूवी का सीन वापस से पास्ट में शिफ्ट होता है, मतलब कि वही दो हज़ार सोलह जहां पर सभी लोग गायब हुए थे। और अब जाके हमें उनकी पूरी कहानी बताई जाती है कि आखिर उनके साथ हुआ क्या। जब वो इंसान जो कि रिचुअल कर रहा था वो अचानक से गायब हो गया था, जिसके बाद हम देखते हैं कि उसके पूरे दोस्त अपनी जान बचा के वहाँ से भाग जाते हैं। कोई भी उसके लिए रुकता नहीं और ना ही उसे ढूंढने की कोशिश करते हैं। वो सभी के वहाँ से भागने के बाद अब जाके हमें बताया जाता है कि एक्चुअली यह सब एक प्रैंक था, मतलब कि वो इंसान जो कि रिचुअल कर रहा था अपनी आंखों में लाल पट्टी को बांध के, उसने जानबूझ के अपने दोस्त लोग को डराने के लिए वो प्रैंक किया था, जिसके वजह से सभी को लगा कि वो इविल स्पिरिट सच में यहाँ पे आ गई है और वो सभी अपनी जान बचा के भाग गए। ये सभी के बाद अब वो इंसान वहाँ से हंस के जाने लगता है, लेकिन तब उसको पता चलता है कि उसका प्रैंक कितना भारी पड़ सकता है। यहाँ पर कोई एविल स्पिरिट वापस से उसे ब्रिज की तरफ बुलाती है और वो पीछे मोड़ के बहुत ही बड़ी गलती कर देता है। उसका मजाक उसके ऊपर भारी पड़ जाता है और वहाँ पे सच में एक एविल एंटिटी उसे मार देती है। दूसरी तरफ हम वही पांच लोगों को देखते हैं जो कि वहाँ से बच के भागे थे। इन्हें लग रहा था कि वो एविल स्पिरिट से ये लोग बच चुके हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। वो सभी के सभी यहाँ पे कर्स हो चुके थे। यहाँ पे हम सबसे पहले एक कपल को देखते हैं जो कि वहाँ पे थे लेकिन अपनी जान बचा के आगे थे।
ये दोनों भी पूरे ग्रुप में से वैसे इंसान थे जो कि सच में वो इंसान को बचाने के बारे में सोचते हैं। उन्हें लग रहा था कि जो भी उन्होंने किया वो गलत है, क्योंकि वहाँ पे जाने का प्लान सभी का था और अगर किसी एक के ऊपर मुसीबत आई तो सभी लोग उसे कैसे छोड़ के भाग सकते हैं। तो इसलिए हम देखते हैं कि अब वो दोनों भी अपने उसी दोस्त को कॉल लगाने लगते हैं जिसे ये लोग ने वहाँ पे छोड़ के भागे थे। जिसके बाद हम बाकी के तीन मेंबर को देखते हैं, जिसमें से एक इंसान इतना डर चुका था कि उसको प्रेशर आ गया था। और फिर दूसरी तरफ हम बाकी दो लोगों को देखते हैं जो कि एक साथ एक कमरे में बैठे हुए थे। यहाँ पे हम सैंग को देखते हैं जो कि अभी तक उसी बाथरूम से बाहर निकला नहीं था और फिर तभी अचानक से उसके दरवाजे में कोई नॉक नॉक करता है, जिसे सुनने के बाद सैंग और भी डर जाता है। वो तुरंत चिल्ला के पूछने लगता है कि बाहर कौन है, लेकिन जो दरवाज़ा ठोकने की आवाज़ थी वो पहले से ज़्यादा बढ़ जाती है। ये सभी की वजह से सैंग अब बहुत ही बुरी तरीके से डर चुका था। वो नीचे से देखने की कोशिश करता है कि एक्चुअली बाहर कौन है, लेकिन नीचे से देखने के बाद उसे पता चलता है कि वहाँ पे तो कोई है नहीं। अब यहाँ पे जो सैंग की हालत थी वो सच में ख़राब हो जाती है। वो ना ही अपने दोस्त लोग से मदद मांग सकता था और ना ही यहाँ से भाग सकता था, लेकिन जैसे तैसे अपनी हिम्मत को जुटाकर फाइनली वो दरवाजे को खोल के बाहर आता है और बड़े हिम्मत में कहता है कि मैं किसी से डरता नहीं हूँ। लेकिन बाहर आने के बाद वो किसी को देखता नहीं और इसी बीच वो नोटिस करता है कि जितने भी वहाँ पे नल थे वो अचानक से चालू हो गए थे। वो तुरंत सभी नलों को बंद करना चालू कर देता है और इसी बीच हम देखते हैं कि उसके सामने अचानक से एक बकेट आ जाता है जो कि कुछ समय पहले यहाँ पे नहीं था। वो धीरे धीरे उसी बकेट की तरफ बढ़ता है जो कि उसकी सबसे बड़ी गलती थी। यहाँ पे हम एक डेमोनिक का हाथ को निकलता हुआ देखते हैं जो कि उसे वही बकेट के अंदर डुबा के मार देती है और इसी के साथ हम देखते हैं कि छह लोगों में से दो की मौत हो चुकी थी। अब इसके बाद हम वही बचे हुए चार लोगों को देखते हैं और उसमें से एक कपल था जो कि वापस से उसी ब्रिज के पास आ गया था। जैसे कि मैंने बताया था कि वो ग्रुप में से बस ये दो लोग ही थे जो कि सच में वो इंसान की केयर करते थे। वो लोग अपनी जान की परवाह ना करते हुए इस ब्रिज तक आ गए थे और यहाँ पे आने के बाद वो लोग सबसे पहले अपने दोस्त को कॉल लगाते हैं, जिसके बाद वो लोग देखते हैं कि वो फ़ोन तो वहाँ पर ही गिरा हुआ था, लेकिन उसके ऊपर वो लोग नोटिस करते हैं कि किसी ब्लैक कलर का लिक्विड लगा हुआ था जो कि काफ़ी चिपचिपा था, जिसे देखने के बाद वो लोग तुरंत समझ जाते कि उनके अलावा भी यहाँ पे कोई और है। वो लोग वापस अपनी जान बचा के हॉस्टल की तरफ भागते हैं। यहाँ पे हम बाकी के दो मेंबर को देखते हैं जो कि एक साथ बैठे हुए थे, लेकिन अब इन्हें डर लगना चालू हो गया था। उनका वही दोस्त है जिसका नाम था सैंग, वो कितने समय से वॉशरूम गया था वो अभी तक इनके पास आया नहीं।
तो इसी वजह से हम देखते हैं कि अब ये दोनों भी डिसाइड करते हैं कि वो अपने दोस्त को बचाने के लिए वहाँ पे जाएंगे। लेकिन उसी बीच हम देखते हैं कि उनमें से एक लड़की जिसका नाम था हसीन चियाओ, उसे जोर से सुसु आ जाती है। तो वो अपने दोस्त यूचिन से कहती है कि तुम मेरे साथ पहले वॉशरूम चलो। उसे वहाँ पर एकला डर लग रहा था, तो इसलिए हम देखते हैं कि वो यूचिन को भी अपने साथ ले जाती है। अब इसके बाद हम देखते हैं कि हसीन चियाओ जैसे वॉशरूम के बाहर आती है तो वो अपना हाथ धो के वहाँ से जाने वाली थी, लेकिन तभी उसे अचानक से किसी की बुलाने की आवाज़ आती है। वो ये सभी की वजह से काफ़ी डर जाती है और जैसे वो वहाँ पे रोने वाली थी तभी अचानक से वो यूचिन को देखती है जो कि उसके डर का फ़ायदा उठा रही थी उसके साथ मजाक करके। हसीन चियाओ को ये बात बिल्कुल भी अच्छी लगती नहीं और वो तुरंत गुस्से से वहाँ से चली जाती है। लेकिन फिर उसके बाद जैसे यूचिन वहाँ से जाने की कोशिश करती है तभी उसे महसूस होता है कि उनके अलावा यहाँ पे कोई और भी है। वो जैसे पीछे मुड़ती है तभी वहाँ पर वो सैंग की बॉडी को देखती है जो कि वही इविल स्पिरिट के वश में था। वो इविल स्पिरिट तुरंत यूचिन की तरफ आता है उसे मारने के लिए। और वही दूसरी तरफ हम हसीन चियाओ को देखते हैं जो कि अपने कमरे में गुस्से से आ गई थी। उसे डर भी लग रहा था और उसके साथ ही साथ उसे बहुत गुस्सा भी आ रहा था यूचिन के ऊपर। लेकिन यहाँ पर भी हम देखते हैं कि वो इविल स्पिरिट अब इसे भी हॉन्ट करना चालू कर देती है। इस मोमेंट में जो हसीन चियाओ थी वो समझ जाती है कि उन्होंने कितनी बड़ी गलती किया था। ना ही वो लोग कभी उस ब्रिज के पास जाते और ना ही अभी उनके साथ ऐसा होता। खैर मूवी में वापस आते हम देखते हैं कि हसीन चियाओ को अपने बेड के नीचे से किसी की बुलाने की आवाज़ आती है और वो जैसे बेड के नीचे देखती है तो वहाँ पे कोई नहीं था। लेकिन जैसे वो ऊपर की तरफ वापस आती है तो तभी वो उसके ऊपर सच में वहाँ पर एक लड़की की इविल स्पिरिट देखती है जो कि देखने में काफ़ी भयानक था। और ये देखने के बाद वो तुरंत अपनी जान बचा के कमरे से बाहर आ जाती है। और तभी नसीब से हम देखते हैं कि वहाँ पे यूचिन भी उसे मिल जाती है जो कि सैम की आत्मा से डर के भागी थी। ये दोनों भी अब साथ में वहाँ से भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन जैसे जैसे वो लोग नीचे की तरफ जा रहे थे वैसे वैसे वो घुमा फिरा के एक ही जगह में वापस आ जा रहे थे। ये सभी चीज़ें देखने के बाद अब वो दोनों के भी हिम्मत कहीं ना कहीं टूट चुकी थी। उन्हें भी पता चल चुका था कि शायद वो इविल स्पिरिट से कोई बचेगा नहीं। लेकिन यहाँ पे जो यूचिन थे वो हार मानते नहीं। वो कहती है कि अगर हम लोग नीचे की तरफ नहीं जा पा रहे तो हम लोग ऊपर की तरफ जाएंगे, यानी कि टेरेस में, जो कि फिर एक बार हम देखते हैं कि उनकी सबसे बड़ी गलती थी। जैसे वो लोग टेरेस का दरवाज़ा खोलते हैं तो वहाँ पर वो इविल स्पिरिट पहले से मौजूद थी। वो सबसे पहले यहाँ पे हसीन चियाओ को टेरेस के नीचे फेंक देती है और जो यहाँ पे यूचिन थी उसे पानी के टंकी में डुबा के जान से मार देती है। और इसी के साथ हम देखते हैं कि अब पूरे चार लोगों की मौत हो चुकी थी, अब बचे थे बस दो लोग। खैर इसके बाद हम देखते हैं कि अब मूवी का सीन वापस से प्रेजेंट में आता है, यानी कि दो हज़ार बीस में, जहां पर हम फिर एक बार उसी रिपोर्टर को देखते हैं जो कि वही हॉन्टेड ब्रिज के बारे में पता करने की कोशिश करी थी।
वो यहाँ पे इंटरनेट में उसी हॉन्टेड ब्रिज के बारे में पता करने की कोशिश करी थी और तभी वहाँ पर उसे एक बहुत ही पुराना वीडियो मिलता है जो कि उसी हॉन्टेड ब्रिज के बारे में था। और अब जाके उसे धीरे धीरे कहानी का सच पता चलता है। मतलब कि वो उसी वीडियो में देखती है कि एक इंसान बता रहा था कि वो हॉन्टेड ब्रिज का एक कर्स है जो कि लगभग चार साल के बाद आता है। वो इंसान के मुताबिक हर चार साल के बाद किसी न किसी पाँच लोगों की बलि तो जाएगी। ये सुनने के बाद वो रिपोर्टर पूरा शॉक हो जाती है। खैर इसी के साथ हम देखते हैं कि मूवी का सीन वापस से पास्ट में शिफ्ट होता है, जहाँ पर हम बचे हुए दो लोगों को देखते हैं, यानी कि वही कपल। ये दोनों भी हॉस्टल जैसे तैसे तो वापस आ गए थे, लेकिन यहाँ पे आने के बाद उनके बाकी तीन दोस्त के बारे में कुछ भी पता चलता नहीं। वो तीनों भी कहाँ पर थे कुछ भी ये लोग को पता चलता नहीं। तो इसलिए हम देखते हैं कि वो अपने दोस्त को ढूंढने के लिए वहाँ पे चुपके से कैमरे के फुटेज को देखने लगते हैं। और अब जाके हम देखते हैं कि उस कपल का जो लड़का था वो फाइनली अपनी जी एफ को पूरा सच बताता है कि आखिर वो हॉन्टेड ब्रिज का असली सच क्या है। हमें पता चलता है कि जो स्टार्टिंग में कहानी बताया गया था वो एक अधूरा सच है। यहाँ पे वो लड़की ने बस अपनी बी एफ की ना आने की वजह से खुद को मारा नहीं था, बल्कि कहानी कुछ और ही थी। वो लड़की काफ़ी समय तक वही ब्रिज के पास खड़ी रही, लेकिन उसका बी एफ उससे मिलने के लिए वहाँ पे आया नहीं था। और फिर उसके बाद जैसे वो लड़की वहाँ से जाने की कोशिश करती है, तभी अचानक से हम देखते हैं कि वहाँ पे पांच लोग आ जाते हैं जो कि उसके साथ गलत करने लगते हैं। और यही मेन कारण था वो क्यों हर चार साल के बाद किसी भी पांच लोगों की बलि वो ब्रिज के पास लेती है। ये सभी सच जानने के बाद उसकी जी एफ उसको चिल्लाती है। वो कहती है कि तुमने बहुत ही जल्दी सच बताया, अगर ये सच तुम कुछ समय पहले बता देते तो हम उस ग्रुप में जाते नहीं वो ब्रिज को एक्सप्लोर करने के लिए। खैर जो भी हो गया था अब उसे बदला तो जा नहीं सकता। ये लोग बस अपनी जान बचाने में फोकस करते हैं। तभी अचानक से वो लाइव फुटेज में देखते हैं कि उनकी दोस्त हसीन चियाओ एक कमरे के बाहर से जा रही थी। वो दोनों भी तुरंत उसी जगह में जाते हैं, लेकिन यहाँ पर उसकी जी एफ को वो भारी रुकने के लिए कहता है क्योंकि अंदर कुछ भी हो सकता था, वो इविल स्पिरिट का एक छलावा भी ये हो सकता है। तो इसी वजह से हम देखते हैं कि वो लड़का अपनी जी एफ को भारी रुका के खुद अंदर जाता है। अंदर आने के बाद वो हर जगह अपने दोस्त लोग को ढूंढना चालू कर देता है, लेकिन उसे वहाँ पे कोई भी दिखाई देता नहीं। जिसके बाद अब वो उसी कमरे के और भी अंदर चला जाता है। यहाँ पे हम दूसरी तरफ उसकी जी एफ को देखते हैं जिसके साथ वो इविल स्पिरिट एक छलावा करती है। वो जानबूझकर उसकी बॉयफ्रेंड की आवाज़ में उसे अंदर आने के लिए कहती है और वो जैसे ही अंदर जाती है तभी अचानक से हम देखते हैं कि वो डेमोनिक स्पिरिट डायरेक्ट उसके ऊपर अटैक कर देती है।
वो ऑलमोस्ट उसे पूरी तरीके से जान से मार देती, लेकिन सही समय पे उसका बी एफ अंदर से आके उसे बचा लेता है। जिसके बाद अब वो दोनों भी अपनी जान बचा के हॉस्टल से बाहर भागने की कोशिश करते हैं। लेकिन जैसे वो लोग वहाँ से बाहर भागने वाले थे तभी अचानक से उनको अपनी दोस्त यानी कि हसीन चियों मिलती है। अब जैसे कि हमें पता था कि हसीन चियों की तो मौत हो चुकी है, लेकिन ये दो बेचारों को लगता है कि उनकी दोस्त उन्हें बचाने की कोशिश करी है। अब जैसे कि हमें पता था कि हसीन चियों की तो मौत कब की हो चुकी है, इस मोमेंट में वो एविल स्पिरिट उनकी दोस्त के रूप लेके उन्हें फंसाने की कोशिश करी थी और कुछ हद तक वो लोग उसकी जाल में फंस भी जाते हैं। वो आत्मा उसी कपल को अपने पीछे पीछे उसी ब्रिज की तरफ लेके जा रही थी, लेकिन जो उसका बॉयफ्रेंड था तभी उसका मेन मोमेंट में दिमाग खुलता है। वो नोटिस करता है कि जो हसी चियों का चलने का तरीका है वो कुछ बदला सा है और उनकी दोस्त हसी चियों भला वो ब्रिज की तरफ क्यों जा रही थी। ये सभी चीज़ें देखने के बाद वो दोनों को भी समझ जाता है कि उनके सामने उनकी दोस्त नहीं बल्कि एक एविल स्पिरिट जा रही है। वो तुरंत वहाँ से भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन तब तक बहुत लेट हो गया था। वो डेमोनिक स्पिरिट उसकी जी एफ को बहुत ही बुरी तरीके से खींच लेती है
Что это было?
और ये मूवी का सबसे स्कैरी सीन था जहाँ पर वो आत्मा उसे हवा में खींच के लेके चली जाती है। इस मोमेंट में जो उसका बी एफ था वो भी समझ चुका था कि उन्होंने कितनी बड़ी गलती की। उसे भी लगता है कि शायद वो भी बचेगा नहीं, लेकिन कहानी में बहुत ही जल्दी ट्विस्ट आने वाला था क्योंकि कर्ज के मुताबिक बस पाँच लोगों की बलि वो आत्मा लेती है और पाँच लोग तो वैसे भी हो चुके थे। तो देखने वाली बात थी कि वो एविल स्पिरिट इसे छोड़ती है कि नहीं। खैर इसी के साथ हम देखते हैं कि अब मूवी का सीन वापस से प्रेजेंट में शिफ्ट होता है, यानी कि दो हज़ार बीस में, जहां पर वो रिपोर्टर को ऑलमोस्ट आधे से ज़्यादा सच पता चल गया था। लेकिन आखिर वो लास्ट वाले इंसान के साथ हुआ क्या था वो अभी तक फिलहाल इसको भी पता नहीं था। वो बेचारी हर एक जगह देखती है कि आखिर वो लास्ट वाला इंसान गया तो गया किधर, और तब जाके मूवी की जो कहानी थी वो धीरे धीरे सामने आने लगी थी। वो बेचारी वो लास्ट इंसान के बारे में हर जगह रिसर्च करना चालू कर देती है और तब आता है मूवी का एक बहुत ही बड़ा ट्विस्ट, जो कि उसके साथ ही साथ हमें भी बहुत ही बुरी तरीके से शॉक करता है। यहाँ पे हम देखते हैं कि जब वो उसी घटना के बारे में पूरा रिसर्च करी थी, यानी कि हर एक चार साल के बाद अट्ठाईस फरवरी में जब भी वो इंसिडेंट हुआ था तो यहाँ पर ओवरऑल पाँच लोगों की जान जाती है। ये सभी चीज़ तो नॉर्मल थी जो कि उससे पहले से पता था, लेकिन कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब उसे पता चलता है कि दो हज़ार बारह में भी ठीक ऐसा ही इंसिडेंट हुआ था और वो भी ठीक अट्ठाईस फरवरी को हुआ था। दो हज़ार बारह और दो हज़ार सोलह में जो भी घटना हुई थी उसमें एक चीज़ कॉमन था और वो था एक इंसान। मतलब कि दो हज़ार बारह में भी पाँच लोगों की जान गई थी और ठीक दो हज़ार सोलह में भी पाँच लोगों की जान गई थी, लेकिन वो दोनों भी घटना में एक इंसान कॉमन था और वो इंसान और कोई नहीं बल्कि हसीन चियों थी।
एक मिनट यार, बस एक ही मिनट मैं आपका लेना चाहता हूँ, फिर उसके बाद ये मूवी कंटिन्यू होगी। मुझे कुछ इम्पोर्टेंट बातें करना था आपको और कुछ दिखाना था। आप खुद देखिए कि काफ़ी दिनों से जो मेरे वीडियो है वो बहुत लोगों के पास जा रहे, लेकिन यार बस टू पॉइंट सेवन लोगों ने सब्सक्राइब किया है। मैं ऐसा कभी अपनी वीडियो में नहीं कहता है कि भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो, लेकिन आप खुद ही देख लो कि हंड्रेड परसेंट में से बस टू पॉइंट सेवन लोग ही सब्सक्राइब करें। मेहनत लगती है यार एक वीडियो के लिए भी। भले आप नेगेटिव कमेंट करो या फिर कुछ भी इम्प्रूवमेंट हो तो मुझे बताओ, मैं उसमें काम कर सकता हूँ, लेकिन बिना सपोर्ट के कहाँ तक ही जा पाऊँगा। तो प्लीज़ अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आती है तो अपना थोड़ा सपोर्ट मुझे दिखाइए, मुझे सख्त ज़रूरत है। खैर चलते हैं डायरेक्ट वीडियो की तरफ। यहाँ पे वो रिपोर्टर शौक हो जाती है कि जब हसीन चियाओ दो हज़ार बारह में मर चुकी थी तो वो फिर एक बार दो हज़ार सोलह में कैसे आई। उसके आसपास के दोस्त को पता नहीं चला कि उसकी मौत हो गई है। ये सभी चीज़ें देखने के बाद वो रिपोर्टर को भी पता चल जाता है कि कहानी का एक दूसरा पहलू भी है जिसके बारे में अभी तक उन लोगों को पता नहीं था। खैर इसके बाद हम देखते हैं कि फिर एक बार जो मूवी का सीन है वो पास्ट में जाता है और अब जाके हम देखते हैं कि जो कहानी का सच था वो धीरे धीरे हमारे सामने आने लगता है। कहानी फिर एक बार उसी जगह से कंटिन्यू होता है। यहाँ पे हम हसीन चियाओ को देखते हैं जो कि उसकी जी एफ को लेके उसी ब्रिज के पास आ जाती है, लेकिन उसके पीछे पीछे उसके बी एफ भी उसकी जान बचाने के लिए आ गया था। वो यहाँ पे हसीन चियाओ के पास आने के बाद उससे रिक्वेस्ट करने लगता है कि मेरी जी एफ को छोड़ दो, और अब जाके उससे पता चलता है कि एक्चुअली यहाँ पे हसीन चियाओ मरी नहीं थी। हमें पता चलता है कि जब भी अट्ठाईस फरवरी को यहाँ पे छः लोग आते हैं तो उसमें से बस मरते पाँच लोग, और जो आखिरी वाला बचता है वो था सर्वाइवल। और वही आखिरी इंसान जो कि बचता है इस कर्ज से वो अगले चार साल के बाद छः लोगों को यहाँ पे लाएगा। और ये मेन कारण था कि क्यों हसीन चियाओ दो हज़ार बारह में भी थी और दो हज़ार सोलह में भी थी। जब लास्ट बार दो हज़ार बारह में पाँच लोगों की मौत हुई थी तो वहाँ पे सर्वाइवल और कोई नहीं बल्कि हसीन चियाओ थी, और उसने ठीक चार साल के बाद अपने बाकी दोस्तों को यहाँ पे लाया था। मतलब कि एक तरफ से देखा जाए तो वो एविल स्पिरिट बस उसे यूज़ कर रही थी अपने अगले शिकार के लिए, लेकिन आज वो डेमोनिक स्पिरिट हसीन चियाओ की बॉडी को अपने वश में कर लेती है। वो उसमें भी रहम नहीं खाती है जो कि उसके लिए पाँच लोगों को यहाँ पे लाई थी। हसीन चियाओ ने अपनी जान बचाने के लिए पांच लोगों को यहाँ पे लाया था, लेकिन आज वही डेमोनिक स्पिरिट जिसके लिए वो काम करती थी उसने उसके बॉडी में कब्जा जमा लिया था। और यहाँ पे हम साफ देख पा रहे थे कि जो हसीन चियाओ की बॉडी की हालत थी वो कहीं ना कहीं बहुत ही खराब हो रही थी। खैर मूवी में वापस आते हैं, हम देखते हैं कि जो उसका बी एफ था वो बेचारा रिक्वेस्ट कर करके थक गया था, लेकिन वो इविल स्पिरिट उसकी जी एफ को छोड़ती नहीं, वो उसके नज़रों के सामने उसकी जी एफ को वहाँ पर ही मार देती है। और ये देखने के बाद जो उसकी बी एफ की हालत थी वो सच में पतली हो चुकी थी। ये सभी मूवी एक रियल लाइफ बेस्ड इंसिडेंट है, तो सोचो जो इंसान के साथ ये सच में हुआ है उसका क्या हालत होता होगा।
वो लड़का बेचारा तुरंत अपनी जान बचा के उसी ब्रिज से दूर भागने लगता है। वो लड़का तुरंत अपनी जान बचा के वही ब्रिज से दूर भागने लगता है, लेकिन उसके बदनसीबी की वजह से आगे का जो रास्ता था वो बंद था। और तभी अचानक से वो डेमोनिक स्पिरिट उसके सामने आ जाती है, जो कि अब उसे भी जान से मारने के लिए जा रही थी। लेकिन यहाँ पे जो उसका बी एफ था वो उससे रिक्वेस्ट करता है कि प्लीज़ मेरी जान को छोड़ दो, इसके बदले तुम जो भी बोलोगे मैं वो करूँगा। मतलब कि ये सीन यहाँ पर ही ख़त्म हो जाता है। हमें बताया नहीं जाता है कि आखिर वो इंसान के साथ हुआ क्या था। खैर इसके बाद मूवी का सीन वापस से प्रेजेंट में आता है, यानी कि दो हज़ार बीस में। और यहाँ पे हम उसी रिपोर्टर को देखते हैं जो कि ऑलमोस्ट सच के बहुत ही करीब थी। वो यहाँ पर उसी आखिरी सर्वाइवल के बारे में पता करने की कोशिश करी थी, लेकिन यहाँ पर उसे कुछ पता ही नहीं चलता है कि आखिर लास्ट इंसान वहाँ पे बचा कौन था, क्योंकि जो उसका बी एफ था उसके साथ आखिरी में क्या हुआ वो किसी को पता नहीं। तो वो बहुत ही गौर से सभी चीज़ों को देखने लगती है और तब जाके उसे एक और शौक लगता है। वो देखती है कि आज था अट्ठाईस फरवरी, यानी कि वापस से आज रात किसी पाँच लोगों की जान जाएगी। ठीक है चार साल के बाद वापस ये घटना अपने आप को दोहराता है। लेकिन जैसे कि हसीन चियों थी लास्ट बार जो कि ये सभी काम कर रही थी, तो वैसा विक्टिम पिछले साल कौन बना था उसके बारे में वो पता करने की बहुत ही कोशिश करती है। जो भी करना है उसे आज रात से पहले करना होगा। वो हर जगह ढूंढ लेती है और काफ़ी रिसर्च करती है, लेकिन उसके हाथ कुछ भी सबूत लगता नहीं। तभी अचानक से हम देखते हैं कि उसके नसीब से एक फ़ोटो उसे वहाँ पे दिखाई देता है और उस फोटो की टाइमिंग और डेट से पता चल जाता है कि वो फोटो को कुछ घंटे पहले ही क्लिक किया गया था। और तब आता है कहानी का सबसे बड़ा ट्विस्ट। यहाँ पे जिस बात का डर था एक्चुअली वही हो गया था। यहाँ पर वो रिपोर्टर उसी फोटो में एक इंसान को देखती है जिसका रिफ्लेक्शन एक मिरर में दिख रहा था, लेकिन वो इंसान का जो चेहरा था वो क्लियर नहीं दिख रहा था। तो इसी वजह से हम देखते हैं कि वो रिपोर्टर अब उसी फोटो को क्लियर करना चालू कर देती है अपने पीसी की मदद से, और तब खुलता है कहानी का असली सच। यहाँ पे वो सर्वाइवल और कोई नहीं बल्कि उसका बी एफ था, यानी कि जो भी हमने पास्ट में देखा था उसमें वो इविल स्पिरिट ने अपनी विक्टिम हसीन चियो को हमेशा के लिए मार दिया था और फिर उसके बाद उसके बी एफ को वो अपना अगला विक्टिम बना लेती है। मतलब कि आज की रात वो इविल स्पिरिट उसी इंसान के बॉडी में जाकर पांच लोगों की जान लेगी। लेकिन यहाँ पर फिर एक बार ट्विस्ट निकल के सामने आता है। वो इंसान जो कि आखिरी बार बचा था वो और कोई नहीं बल्कि इसी रिपोर्टर का कैमरामैन है। मतलब कि वो इतने समय से अपने साथ एक इविल स्पिरिट को लेके घूम रही थी। जैसे हम देखते कि वो रिपोर्टर कुछ कर पाती तब तक बहुत लेट हो गया था। वो इंसान यानी कि उसका कैमरामैन उसके ऊपर अटैक कर देता है और इसी के साथ ये सीन इधर ही कट हो जाता है। अब इसके बाद मूवी के आखिरी सीन में हम वही सर्वाइवल को देखते हैं जो कि वही ब्रिज के पास किसी भी पांच लोगों को लाया था और इस मोमेंट में हमें उस रिपोर्टर के बारे में कुछ भी बताया जाता नहीं। वो रिपोर्टर जिंदा भी है कि मर चुकी है, वो सभी के बारे में हमें कुछ ही देर में पता चलेगा। यहाँ पे हम ठीक मूवी के स्टार्टिंग वाले सीन को वापस से फिर एक बार रिपीट होता हुआ देखते हैं। वो सर्वाइवल यानी कि उसका बी एफ बाकी पांच लोगों को वही रिचुअल के बारे में बता रहा था और यहाँ पे वो जानबूझकर रिचुअल को पूरा उल्टा ये लोग को बताता है, मतलब कि ऊपर जाते समय सीढ़ियों को गिनना और फिर उसके बाद ऊपर जाने के बाद पीछे मुड़ के देखना, ये सभी चीज़ें वो बाकी पांच लोगों को सिखाता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि फिर एक बार जो मूवी का कर्ज था वो वापस से चालू हो जाता है। यहाँ पे हम मूवी के आखिरी में वही सर्वाइवल को हंसता हुआ देखते हैं और इसी के साथ हम देखते हैं कि ये मूवी इधर ही ख़त्म हो जाती है। जिसके बाद वो कर्ज का साइकिल फिर एक बार वापस चालू हो गया था। अब बात करते हैं इस मूवी की कुछ कहानी के बारे में। यहाँ पे आप सभी के मन में एक सवाल आया होगा कि आखिर वो इविल स्पिरिट चार साल के बाद ही क्यों पांच लोगों की जान लेती है। तो इस सवाल का एक छोटा सा लॉजिक है। अगर आपने गौर किया तो आपको अच्छे से पता होगा कि जो भी रिचुअल होता है वो ठीक बारह बजे के बाद होता है, यानी कि वो रिचुअल बस रात में किया जाता है ठीक बारह बजे के बाद, जिसका एक ही मतलब था कि वो लड़की की जान उनतीस फरवरी को गई थी और यही मेन कारण था कि क्यों चार साल के बाद ही पांच लोगों की जान जाती है। खैर बात करें इस मूवी के बारे में तो ये मूवी सच में एक Real-Life Based story है, लेकिन आखिर वो रिपोर्टर का क्या हुआ उसके बारे में हमें बताया नहीं गया था और किसी ने भी ये कर्ज को आगे चल के रोकने की कोशिश की, वो सभी के बारे में फ़िलहाल तो हमें इस मूवी में कुछ बताया नहीं जाता, लेकिन आपको जल्दी वो सभी सवाल के जवाब मिल जाएंगे। मतलब कि इस मूवी का पार्ट टू भी है जहां पर हमें और भी हॉन्टेड और मिस्टीरियस चीज़ों के बारे में पता चलेगा। तो अगर आप चाहते हो कि इसका पार्ट टू आए तो कमेंट बॉक्स में स्पैम कर दीजिए कि आपको पार्ट टू चाहिए। लेकिन उसके साथ ही साथ आप सभी के लिए एक छोटा सा टारगेट है, वो टारगेट कुछ बड़ा नहीं है, बस हंड्रेड लाइक करवा दो ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर, तो आपको बहुत ही जल्दी इसका पार्ट टू भी मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि आप सभी मिलकर ये चैलेंज को कंप्लीट कर पाते कि नहीं, और अगर आपने ये चैलेंज को कंप्लीट करवा दिया तो कसम से अगला वीडियो ही इसका पार्ट टू होगा। मिलते हैं डायरेक्ट नेक्स्ट वीडियो में।